जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. दोस्तों, छात्र और युवा पढ़ाई करते हैं, तैयारी करते हैं कि झारखंड में जॉब की वैकेंसी आएगी तो एग्ज़ाम देंगे, पास करेंगे, नौकरी मिलेगी तो भविष्य सुरक्षित होगा। लॉज लेकर, कमरे लेकर रहते हैं, अभाव में जीवन काटते हैं। माँ बाप पेट काट कर पैसा भेजते हैं कि किताब खरीदेगा, कोचिंग की फीस भरेगा, लेकिन उनको क्या पता कि सीटें निकलेंगी तो ज़रूर, लेकिन उनका सौदा हो जाएगा। परसों खबर आई कि JSSC CGL परीक्षा का Paper leak होने की जांच इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ED करेगा। राज्य सरकार ने पहले ही SIT बना दी है जांच के लिए, लेकिन ED ने रांची पुलिस से एफआईआर की कॉपी मांगी है। पहले तो समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ED इस मामले में कहां से आ गया और क्यों उसने जांच का जिम्मा अपने हाथों में ले लिया। ED तो आखिर वहीं जांच करता है जहां पैसों का लेन देन हो। तो ED ने आज बता दिया कि आखिर उसने CGL का मामला हाथ में क्यों लिया। दोस्तों, आपको याद होगा कि तीन जनवरी को ED ने तत्कालीन मुख्यमंत्री hemant soren के तत्कालीन प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद पिंटू, साहेबगंज के डीसी रामनिवास यादव समेत करीब एक दर्जन ठिकानों पर छापेमारी की थी। इनमें एक ठिकाना Binod singh का भी था। पेशे से आर्किटेक्ट Binod singh के यहाँ ED को छापेमारी में लाखों रुपए कैश मिला था। इसी Binod singh को सात फरवरी को ED ने पूछताछ के लिए बुलाया था। पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren के बेहद करीबी माने जाने वाले इस शख्स के यानी Binod singh के मोबाइल फोन से पाँच सौ चालीस पन्नों का व्हाट्सएप चैट मिला है और ये चैट वायरल हो गया है। इन चैट से पता चलता है कि Binod singh और उनके संबंधित व्यक्तियों ने व्हाट्सएप के जरिए विभिन्न सरकारी अधिकारियों, यहां तक कि आईएएस अधिकारियों के ट्रांसफर और सरकारी दस्तावेजों के लेन देन की चर्चा की है। ED ने इस वायरल चैट को रिकवर किया है, जिसमें कई महत्वपूर्ण जानकारियां सामने आई हैं। खबरों में कहा जा रहा है कि ED की हिरासत के दौरान झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren से उनके करीबी सहयोगी दोस्त Binod singh के साथ व्हाट्सएप पर उनकी चैट का सामना कराया गया, जो बेहद आपत्तिजनक है और इसमें कई संपत्तियों का विवरण शामिल है। इन चैट्स में न केवल कई संपत्तियों के संबंध में गोपनीय जानकारी का आदान प्रदान यानी एक्सचेंज ऑफ सीक्रेट इंफॉर्मेशन शामिल है, बल्कि ट्रांसफर पोस्टिंग, सरकारी रिकॉर्ड साझा करने आदि से संबंधित अन्य आपत्तिजनक सामग्री भी शामिल हैं। और इस और इससे बड़ी मात्रा में धन की उगाही और लेन देन किया गया प्रतीत होता है। इसके अलावा Binod singh ने अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी JSSC द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल होने वाले छात्रों के कई एडमिट कार्ड को अपने कब्जे में लेने और साझा करने आदि के संबंध में कई अन्य लोगों के साथ व्हाट्सएप चैट की है। इन व्हाट्सएप चैट के संबंध में ED की जांच में सामने आया है कि चैटों में कई अधिकारियों को जिले का डीसी बनाने और उन्हें डीसी बनाने के लिए करोड़ों रुपए का प्रस्ताव भेजा गया था। यहां तक कि इन चैट्स में कई ऐसे संदेश भी हैं जिनसे स्पष्ट होता है कि सरकारी पोस्टिंग और अन्य सरकारी नियुक्तियों पदस्थापन के लिए रिश्वत देने की चर्चा हो रही है। चैट में कहा गया है कि कहीं का डीसी बना देना, नो रिलेशन, प्योर कमर्शियल भाई, Shashi Ranjan I A S, I G prison, SUDA director, इसको भी D C Hazaribagh, Bokaro E T C, Ravi Sharma present posting deputy secretary J S S C, choice one secretary R T A Hazaribagh, choice two A M C Ranchi Nagar Nigam, Mohammad Haider Ali joint secretary director D R D A Gumla for posting, D D C Latehar आदि बनाने की बात कही गई है। लेकिन सबसे गंभीर बात जो है कि पूर्व मुख्यमंत्री hemant soren का जो शख्स इतना करीबी था, आखिर JSSC के एडमिट कार्ड उसके फोन में क्या कर रहे थे? क्या वह JSSC की प्रतियोगी परीक्षाओं की सीटें बेचने वाले गिरोह का सरगना है? क्या वह इस गिरोह का संरक्षक है? और क्या सीटों की खरीद फरोख्त में, सेटिंग गेटिंग में सरकार से, सत्ता से जुड़े लोग शामिल थे? और उससे भी बड़ा सवाल यह है दोस्तों कि Paper leak होने के बाद और परीक्षा रद्द होने के बावजूद एजेंसी को कैंसिल क्यों नहीं किया जा रहा है, ब्लैकलिस्टेड क्यों नहीं किया जा रहा है? आयोग ने छह फरवरी को एक लंबी चौड़ी तीन पन्नों की सूचना प्रकाशित की। इसका कुल जमा निचोड़ यही था कि परीक्षा के पहले परीक्षा लेने में, पेपर सेट करने में, पेपर छापने में, पेपर चेक करने में, रिजल्ट निकालने में, यानी किसी नियुक्ति परीक्षा की जूता सिलाई से लेकर चंडी पाठ करने तक आयोग के किसी कर्मचारी या किसी अधिकारी को किसी तरह की कोई जानकारी नहीं होती है। यानी आयोग एक भोला सा, नन्हा सा, प्यारा सा, छोटा सा बच्चा है। दोस्तों, आयोग ने अपनी सफाई में यह भी कहा कि JSSC CGL दो हज़ार तेईस परीक्षा के संचालन के लिए आउटसोर्सिंग एजेंसी के चयन एवं कार्यादेश यानी सिलेक्शन और वर्क ऑर्डर दिए जाने की कार्रवाई आयोग के द्वारा जून दो हज़ार तेईस में ही पूरी कर ली गई थी। आयोग के वर्तमान अध्यक्ष यानी नीरज सिन्हा जी ने सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस को योगदान किया है। अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बाद उक्त आउटसोर्सिंग एजेंसी के विरुद्ध आयोग द्वारा कई कठोर निर्णय लिए गए हैं, लेकिन क्या लिए गए हैं इसकी जानकारी नहीं दी गई है। इसके अलावा J G G L C C E परीक्षा अंतर्गत दिनांक अट्ठाईस एक दो हज़ार चौबीस को आयोजित परीक्षा में कतिपय प्रश्न पत्र लीक होने की घटना के संबंध में नामकुम थाना में कांड संख्या पैंतालीस बटा दो हज़ार चौबीस दिनांक उनतीस एक दो हज़ार चौबीस दर्ज कराया गया है, जिसकी धारा चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ बीस, एक सौ बीस बी, छियासठ सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम और बारह झारखंडी प्रतियोगी परीक्षा भर्ती में अनुचित साधनों की रोकथाम एवं निवारण के उपाय अधिनियम दो हज़ार तेईस के तहत मामला दर्ज किया गया है और दोषी व्यक्तियों को कठोरतम दंड दिलाने का अनुरोध संबंधित पुलिस पदाधिकारियों से किया गया है। आयोग ने कहा है कि सक्षम प्राधिकार से अनुरोध किया गया है कि त्वरित एवं कारगर अनुसंधान कराते हुए दोषी व्यक्तियों के विरुद्ध कठोरतम कार्रवाई सुनिश्चित करने हेतु उच्च स्तरीय स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम यानी SIT का गठन किया जाए और सरकार ने इस अनुरोध को मानते हुए SIT गठित कर दी है। सदर के डीएसपी के नेतृत्व में, संजीव कुमार बेसरा के नेतृत्व में SIT बना दी गई है। आयोग ने कहा कि सीजीएल परीक्षा के दिनांक अट्ठाईस एक दो हज़ार चौबीस को आयोजित तीनों पालियों की परीक्षा को रद्द किया गया है और दिनांक चार फरवरी दो हज़ार चौबीस को निर्धारित परीक्षा को स्थगित किया गया है, जिससे कि किसी अभ्यर्थी अथवा उनके किसी अपराध संगी यानी अकॉम्प्लिस को कोई नाजायज़ लाभ नहीं मिले। तो दोस्तों, आयोग यह कह रहा है कि एजेंसी पर अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बाद कठोर निर्णय लिए गए हैं, लेकिन क्या निर्णय लिए गए हैं? जब पटना में एडमिट कार्डों की बरामदगी हो रही थी और अब ED को Binod singh के मोबाइल पर और उनके घर से भी एडमिट कार्ड मिले हैं JSSC परीक्षाओं के। अट्ठाईस जनवरी के तीनों पेपर्स के सवाल और जवाब पहले से छात्रों को रटा दिए गए थे, तो सेंटर पर लीक परीक्षाओं की जांच कराकर क्या मिलेगा? सच तो यह है कि JSSC की परीक्षाओं में सुनियोजित तरीके से स्कैम चल रहा है और परीक्षार्थियों को ठगा जा रहा है, भले ही आयोग को इसकी जानकारी हो या न हो। सीटें तो पैसे देकर नालायक, निकम्मे और अयोग्य छात्रों को बेच दी जा रही हैं, आयोग को चाहे पता हो या न हो। दोस्तों, बिना एजेंसी की मिलीभगत से कैसे सवाल और उनके जवाब परीक्षा माफिया को मिल सकते हैं? ऐसे कई पेपर वायरल हुए थे जिसके प्रश्न हूबहू मिल रहे थे, और अगर चूक हुई है तो एजेंसी को Blacklist क्यों नहीं किया जा रहा है? JSSC JE की परीक्षा का पेपर दो हज़ार बाईस में लीक हुआ था, तो बिनसिस टेक्नोलॉजी जो परीक्षा लेने वाली एजेंसी थी उसको Blacklist किया गया था। सीजीएल का पर्चा लीक हुआ है तो लीपा पोती की जा रही है, सफाई दी जा रही है, लेकिन एजेंसी को काली सूची में नहीं डाला जा रहा है। आखिर क्यों?
JSSC Paper leak case में आउटसोर्सिंग एजेंसी की भूमिका संदिग्ध है। JSSC ने कार्मिक सचिव को एक पत्र लिखा है, उसमें भी यही संदेह जताया गया है कि एजेंसी का चयन जून दो हज़ार तेईस में कर लिया गया था। आयोग के वर्तमान अध्यक्ष ने सत्ताईस सितंबर दो हज़ार तेईस को पदभार लिया था और JSSC का दावा है कि नए अध्यक्ष के पदभार लेने के बाद आउटसोर्सिंग एजेंसी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की गई थी। लेकिन क्या कार्रवाई की गई थी? परीक्षा लेने के पहले और अक्टूबर के बीच में कोई कार्रवाई की गई थी तो फिर चूक कैसे हुई? Paper leak कैसे हुए? आउटसोर्सिंग कंपनी से आयोग के किसी पदाधिकारी या कर्मचारी की मिलीभगत से आयोग ने इनकार किया है। इसे चरित्र हनन का प्रयास और आयोग की छवि धूमिल करने का प्रयास बताया गया है। ये सब कुछ किया गया है सिवा एजेंसी को Blacklist करने के। तो क्या JSSC चाहता है कि फिर से वही एजेंसी परीक्षा ले सीजीएल की, या आयोग पर कोई दबाव है कि एजेंसी को हटाया नहीं जाए ताकि फिर से जब परीक्षा हो तो सेटिंग गेटिंग का वही कारनामा दोहराया जा सके? और अगर ये दबाव है तो किस लेवल से दबाव है, और अगर नहीं है तो आयोग फिर क्यों नहीं एजेंसी को Blacklist कर रहा है? ये एक बड़ा सवाल है। अगर नहीं किया जाएगा तो फिर से पैसे लेकर परीक्षार्थियों को सवाल जवाब रटाए जाएंगे। तो उम्मीद है ED इस मामले की जांच करेगा और सिर्फ सीजीएल ही नहीं, जूनियर इंजीनियर, PGT, नगर पालिका, लैब असिस्टेंट समेत जितनी भी परीक्षाएं और नियुक्तियां हुई हैं सबकी जांच की जाएगी। झारखंड की नस नस में भ्रष्टाचार का कीड़ा घुस गया है और दलाल बेईमान इस राज्य का भविष्य तय कर रहे हैं और इस राज्य का भविष्य तय करने वालों की नियुक्ति में शामिल हैं। सिर्फ एक दो को पकड़ने से काम नहीं चलेगा। इस पूरे सिस्टम में जब तक कीटनाशक नहीं डाला जाएगा तब तक यह बीमारी फैलती रहेगी। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा, मैं शुरू से कह रहा था कि इतना बड़ा Paper leak का घोटाला ऊपर की संलिप्तता के बगैर नहीं हो सकता है। यह बातें मैंने अपने अनुमान के आधार पर कही थीं, लेकिन आज ED ने hemant soren की रिमांड अवधि बढ़ाने के लिए बारह पन्नों की जो जानकारी कोर्ट में दी है उसमें लिखा गया है कि हेमंत के सखा आर्किटेक्ट Binod singh के मोबाइल और घर से छात्रों की बड़ी संख्या में एडमिट कार्ड बरामद हुए हैं, जिन्हें पैसे लेकर बहाल किया जाना था। Binod singh कौन है ये सभी जानते हैं। देश विदेश की सपरिवार यात्रा में ये hemant soren के साथ साये की तरह चलता है। अब पता चला है कि hemant soren ने दलाल Binod singh के साथ मिलकर जमीन तो लूटी ही, साथ ही माड़ भात खाकर नौकरी की तैयारी करने वाले गरीब बेरोजगार इन छात्रों को भी लूट लिया है। इससे बेशर्मी क्या हो सकती है कि कोयला, लोहा, पत्थर, बालू, जमीन बेचने वाले हेमंत ने गरीबों की नौकरी बेचने का भी काम कर दिया। और बाबूलाल मरांडी ने लिखा है कि हम मुख्यमंत्री चंपई सोरेन जी से मांग करते हैं कि बिना विलंब JSSC घोटाले की जांच सी बी आई से कराने की अनुशंसा करें। तो दोस्तों, ED जांच करता रहेगा, सी बी आई जांच होगी, SIT ने जांच का काम ले लिया है, लेकिन इस जांच से क्या होगा? ये जो भ्रष्टाचार का घुन लग गया है, ये जो दलालों के हाथ में पूरा सिस्टम गिरवी चला गया है, इसको कौन निकालेगा? और जब तक इन दलालों के हाथों से झारखंड मुक्त नहीं होगा, सीटें बिकती रहेंगी, खदानें बिकती रहेंगी, कोयला बालू पत्थर सब कुछ बिकता रहेगा और झारखंड इसी तरह से शर्मसार होता रहेगा। गरीबों के राज्य के रूप में, घरेलू नौकरानियां और मजदूर पूरे देश को सप्लाई करने वाले राज्य के रूप में जाना जाता रहेगा। कोई मजबूत राजनीतिक नेतृत्व, कोई मजबूत राजनीतिक इच्छा शक्ति ही इस भ्रष्टाचार के दलदल से इस राज्य को बाहर निकाल सकती है। लेकिन किसमें है वो राजनीतिक इच्छा शक्ति? झारखंड चौबीस साल का हो गया है और इन चौबीस सालों में झारखंड की चर्चा उपलब्धियों के लिए बहुत कम और बेईमानी, भ्रष्टाचार, राजनीतिक उथल पुथल के कारण ज़्यादा हुई है। तो दोस्तों, ED जांच करता रहेगा, सी बी आई की जांच होगी या नहीं होगी, लेकिन SIT भी जांच कर रहा है। इस जांच का फलाफल क्या निकलेगा? पहले भी परीक्षाओं में सेटिंग गेटिंग की बात होती रही, जांच होती रही, एक आध लोग पकड़े भी गए, लेकिन हुआ कुछ नहीं। JSSC JE की परीक्षा में तो पकड़े भी गए थे लोग, कबूल भी किया था उन्होंने, परीक्षा रद्द हो गई, एजेंसी Blacklist हो गई, दोबारा परीक्षा हुई है, कई महीनों से रिजल्ट अटका हुआ है। JSSC JE के परीक्षार्थियों ने मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के नाम एक खुला पत्र जारी किया है और पत्र जारी करके मांग की है कि रिजल्ट निकालिए। लेकिन ऐसे रिजल्ट निकलने से होगा भी क्या? परीक्षाएं पारदर्शी नहीं होंगी, परीक्षाओं में बेईमानी होती रहेगी, पैसे लेकर अयोग्य लोगों को घुसाया जाता रहेगा, तो एग्जाम होते रहेंगे और रिजल्ट भी निकलते रहेंगे। लेकिन जो मेधावी छात्र हैं, जिन्होंने तैयारी की है, जो उम्मीद लगाकर बैठे हैं, नौकरियां उनको तो नहीं मिलेंगी। नौकरियां तो उनको मिलेंगी जिनके पास पैसे होंगे। तो उम्मीद यही है कि परीक्षाओं की निष्पक्ष जांच होगी और सच सामने आएगा। दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक इजाज़त दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।